तो देखा हमने sine एक्स एकाकी फलन नहीं है। हम sine एक्स का ग्राफ बनाते हैं। sine एक्स के ग्राफ के माध्यम से हम आपको बताने का प्रयास करेंगे, sine के कुछ टर्म को बताने का प्रयास करेंगे। तो चलिए देखते हैं sine एक्स का ग्राफ। लाइन अच्छे से खींच लेते हैं। ये रहा यक्स अक्षिस, ये है बाई अक्ष, ये है एक्स डैश, इसको कहते हैं बाई डैश। माना कि यहाँ जीरो डिग्री है, यहाँ पर पाई बाई टू, यहाँ पर पाई, यहाँ पर three pi by two, two pi, five pi by two, इस प्रकार बढ़ता चला जाएगा। ये आपका minus pi by two, minus pi, minus three pi by two, minus two pi, minus five pi by two. इधर आपका मान लेते हैं ये एक और इसको मान लेते हैं माइनस। कक्षा ग्यारहवीं में sine एक्स के ग्राफ को आप समझ ही चुके होंगे, लेकिन यहाँ फिर से उसको थोड़ा रियलाइज़ कराते हैं। sine का ग्राफ बनाने के समय हमें कुछ वैल्यू को पता होना चाहिए, जैसे sine ज़ीरो का मान ज़ीरो होता है, sine पाई बाई टू माने नब्बे, sine नब्बे का मान एक होता है, एक ये यहाँ पे कुछ मान देगा। sine अस्सी डिग्री पाई माने ज़ीरो मान देता है, अर्थात यहाँ पे बिंदु आएगा, और ये थ्री पाई बाई टू में माइनस वैल्यू देता है, अर्थात यहाँ पे मान आएगा। इसका कर्व कुछ ऐसा बनेगा, यहाँ से कर्व शुरू होगा ये, यहाँ से कर्व ये, यहाँ से ये ऐसा जाते हुए टू पाई में, और ये यहाँ पे एक वैल्यू दे देगा। इधर ये ऐसे आते हुए ये गया, और यहाँ से ये आते हुए ये थोड़ा ख़राब बन गया है। यहाँ इसका मान ये एक से संबंधित होगा, अर्थात जितने भी ये टर्म होंगे ये सभी एक होगा। ये भी यहाँ पे एक वाला होगा, और ये जो टर्म होगा माइनस वन का टर्म होगा। यहाँ पे ये जो है वैल्यू माइनस वन देगा। इस प्रकार आप इसका ग्राफ बना सकते हैं। तो ग्राफ में आप देख रहे हैं जो यहाँ वैल्यू है वो यहाँ वैल्यू है, वो यहाँ वैल्यू है। अब सिर्फ वैल्यू है बाई बराबर वन, बाई बराबर वन के लिए यक्स का minus three pi by two, pi by two, five pi by two, ये सभी मानों के लिए ये सिर्फ बाई का एक मान देता है वन।
कटान बिंदु पर अगर देखा जाए minus two pi, minus pi, zero pi, two pi, इन सभी मानों के लिए यह जीरो मान देता है। नीचे की अगर बात करा जाए तो ये माइनस पाई बाई टू, ये minus pi, three pi by two, इस मानों के लिए यह सिर्फ माइनस एक मान देता है। तो हम sine यक्स के प्रिंसिपल ब्रांच का इस्तेमाल करेंगे। sine यक्स का प्रिंसिपल ब्रांच अगर हम यहाँ से मानते हैं, अगर ये एक इसका प्रिंसिपल ब्रांच मानते हैं, मुख्य शाखा जिसको कहते हैं, मुख्य शाखा को अगर हम माने अर्थात minus minus pi by two और पाई बाई टू के दायरे को अगर हम देखें तो इस दायरे में यह प्रत्येक बिंदु पर अलग-अलग मान देगा। मतलब कि यहाँ से यहाँ तक की अगर बात करा जाए तो यहाँ पे मान अलग रहेगा, यहाँ पे मान अलग, यहाँ पे मान अलग, ऐसे ही हर बिंदु पर मान अलग होगा। इस दायरे में यह sine यक्स एकाकी भी होगा और आच्छादक भी होगा। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा, ये भी दायरा इसी प्रकार का है, अर्थात पाई बाई टू और ती, तीन पाई बाई टू का दायरा भी उसी प्रकार का है कि हर बिंदुओं पर अलग-अलग मान देगा। लेकिन प्रिंसिपल ब्रांच इसी को माना जाता है, माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के दायरे को ही प्रिंसिपल ब्रांच माना जाता है और इसी प्रिंसिपल ब्रांच को देखकर sine यक्स के इनवर्स को निकाला जाता है। तो दोस्तों sine यक्स का ग्राफ इस प्रकार समझा जा सकता है। कंटिन्यू करिए। यदि हम अंतराल अंतराल minus three pi by two से माइनस पाई बाई टू या माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू या पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू आदि अंतराल की बात करते हैं तो इन सभी अंतरालों में या इस प्रकार के सभी अंतरालों में sine फलन जो होगा वो एकाकी और आच्छादक फलन होगा, एकाकी और आच्छादक।
इन सभी अंतरालों में sine एक्स एकाकी और आच्छादक फलन होगा, लेकिन यहाँ हमारे किताब में ये इस अंतराल को मुख्य अंतराल माना गया है। इस अंतराल को मुख्य अंतराल माना गया है और इसका नाम दिया जाता है मुख्य शाखा। अर्थात sine एक्स के ग्राफ में माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू को मुख्य शाखा माना जाता है और इसी को देखते हुए हम sine एक्स के इनवर्स को निकालते हैं। तो चलिए देखते हैं sine इनवर्स एक्स का ग्राफ कैसे बनता है। ये आपका है बाई बराबर sine एक्स का ग्राफ। अब हम sine इनवर्स एक्स को sine इनवर्स एक्स का ग्राफ बनाएंगे। जब ये इस अंतराल में sine एक्स एकाकी और आच्छादक फलन है तो हम sine इनवर्स एक्स निकाल सकते हैं, इसका इसका हम प्रतिलोम निकाल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं sine इनवर्स एक्स का ग्राफ कैसे बनाते हैं। तो sine इनवर्स एक्स के ग्राफ को बनाने के लिए पहले दो अक्ष मानते हैं, एक यक्स अक्ष और बाई अक्ष को लेते हैं। ये यक्स अक्ष हुआ, ये ये यक्स अक्ष हुआ, ये बाई अक्ष हुआ और दो अक्ष खींच देते हैं। अब sine एक्स के मिरर इमेज को यहाँ बनाएंगे, अर्थात sine एक्स को ऐसे रोटेट करेंगे और इसके बाद पलटा देंगे ऐसे। एक हम sine एक्स का अलग पेज में बना चुके हैं ग्राफ, ये है sine एक्स का अलग बना चुके हैं। अब इसको sine इनवर्स के ग्राफ को बनाने के लिए पहले हम इस ग्राफ को ऐसे रोटेट करेंगे और फिर इसको ऐसे पलटा देंगे। आप समझ ही गए होंगे। पहले sine एक्स का ग्राफ इस प्रकार था। sine एक्स के ग्राफ को एक बार हम ऐसे रोटेट किए, अब इसको इस पोर्शन को ऐसे पलटा देंगे, अर्थात कहने का मत मीन्स ये ऐसे यक्स अक्ष था, इसको पलटा देंगे तो ये वाला जो उभरा भाग है इधर बनेगा और ये वाला जो उभरा स्थान इधर। अब ऐसे यहाँ से बनता जाएगा। इस प्रकार sine इनवर्स एक्स का ग्राफ बनता है।
मतलब आप समझ चुके होंगे sine एक्स का ग्राफ इस प्रकार का होता है। अब sine इनवर्स एक्स के ग्राफ को बनाने के लिए इस sine एक्स के ग्राफ का हमें मिरर इमेज चाहिए, प्रतिबिंब चाहिए। तो उसको बनाने के लिए इसको पहले ऐसे रोटेट करते हैं, sine एक्स के ग्राफ को ऐसे रोटेट किए, अब ये वाले पोर्शन को ऐसे रोटेट कर देते हैं, अर्थात इस प्रकार का ग्राफ बनेगा। हम बनाए भी हैं, ये sine एक्स का ग्राफ है, यह sine एक्स का ग्राफ है और इधर ये sine इनवर्स एक्स का ग्राफ है। देख सकते हैं ये जो है मिरर इमेज है sine एक्स की। इस प्रकार sine एक्स के ग्राफ को बनाया जा सकता है। अर्थात पहले हम इस sine एक्स के ग्राफ को ऐसे रोटेट करेंगे और फिर पलटा देंगे, तो ये वाला पोर्शन पहले इधर रोटेट होकर ऐसे बन जाएगा और उधर जब जाएगा तो उधर बन जाएगा, तो कुछ ऐसा बनेगा ये पोजीशन। इस वाले पोजीशन की बात करें तो ये, ये ऐसे घूमेगा तो ये वाला पोर्शन कुछ ऐसा बन जाएगा, इस, इस तरह बन जाएगा और इसको जब पलटाएंगे तो ये कुछ इस प्रकार का बनेगा। अब आप समझ ही सकते हैं आगे किस प्रकार का इसका ग्राफ बनेगा। इसका कुछ इस प्रकार का ग्राफ हर वलय बनता जाएगा। अब इसको यक्स एक्सिस मानते हैं। अब इसमें ये जो वन था, वन और माइनस वन का अंतराल यहाँ आ जाएगा, वन और ये आपका हुआ माइनस वन का अंतराल, ये आपका जीरो, ये यहाँ पे पाई बाई टू, जिस प्रकार sine एक्स में पाई बाई टू था इसको होगा पाई, ये वाला होगा थ्री पाई बाई टू, ये टू पाई, ऐसे ही नीचे माइनस हो जाएगा माइनस पाई बाई टू, ऐसे ही minus pi by two, minus pi, minus three pi by two, minus pi, इस प्रकार का sine इनवर्स एक्स का ग्राफ बनाया जा सकता है। ये है y बराबर sine इनवर्स एक्स का ग्राफ। इस प्रकार हम sine इनवर्स एक्स के ग्राफ को बना सकते हैं। फिर से समझ लीजिए, पहले इस sine एक्स के ग्राफ को रोटेट वर्टिकल करेंगे, इसको रोटेट यक्स अक्ष, ये इस दोनों को पकड़ के ऐसे मन में अज्यूम करेंगे और फिर इसको पलटा देंगे कुछ इस प्रकार का। ये है sine एक्स का ग्राफ। पहले इसको हम इस प्रकार करेंगे और फिर इसको पलटा देंगे। ये उभरा भाग ये है, ये इधर उभरा था तो ये इधर आ गया, ये वाला इधर था तो ये इधर आ गया।
इस प्रकार हम sine इनवर्स एक्स के ग्राफ को बना सकते हैं। अब इसके domain range को बात कर लेते हैं, जहां ये प्रिंसिपल ब्रांच है, ये वाला प्रिंसिपल ब्रांच है जिसके लिए हम इसको इनवर्स निकाले हैं। अगर इस वाले प्रिंसिपल ब्रांच की बात करें तो इसके लिए ये इनवर्स वाला बन जाएगा। इस प्रकार आपका sine इनवर्स एक्स का ग्राफ बन जाता है। अब त्रिकोणमितीय फलन के इनवर्स बनाने के लिए इसके domain range की बात हम कर लेते हैं। तो यहाँ लिख लेते हैं त्रिकोणमितीय फलन को प्रति के प्रतिलोम बनाने के लिए sine एक्स और sine इनवर्स एक्स के प्रांत मीन्स domain और परिसर मीन्स range. Sine x का domain minus pi by two से पाई बाई टू तक बंद अंतराल में होता है। बंद अंतराल का means minus pi by two और पाई बाई टू भी शामिल होगा और इसके बीच के जितने भी कोण होंगे वो भी शामिल होंगे। इसका मीन्स प्रांत। और इसका जो परिसर है range शामिल हो माइनस एक से एक तक शामिल होगा, अर्थात माइनस एक और एक भी शामिल होगा और इसके बीच के जितने भी अंक होंगे वो भी शामिल होंगे। ऐसे ही sine इनवर्स एक्स की बात करी जाए तो इसका प्रांत उल्टा हो जाएगा, अर्थात प्रांत माइनस एक से एक हो जाएगा और जो परिसर है range range हो जाएगा इसका माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। इस प्रकार आप समझ सकते हैं sine एक्स और sine इनवर्स एक्स के domain range जिस पर हम इसके इनवर्स की बात कर रहे हैं।
अगर क्वेश्चन में विशेष अंतराल दिया गया है, विशेष अंतराल पाई बाई टू से तीन पाई बाई टू या फिर किसी भी प्रकार का अंतराल दिया गया है, तो उसके हिसाब से हम sine इनवर्स एक्स के अंतराल को बदलेंगे। लेकिन यदि अंतराल के बारे में कुछ डिफाइन नहीं किया गया है क्वेश्चन में, तो हम इसके मुख्य अंतराल पाई बाई टू से pi by minus pi by two से पाई बाई टू की बात करेंगे, जिसके लिए हम इसके इनवर्स को निकालेंगे। तो ये आ गया त्रिकोणमितीय फलन के प्रतिलोम बनाने के लिए sine यक्स और sine इनवर्स यक्स के प्रांत और परिसर निम्न दिए गए हैं, इसको आप याद कर लीजिए। अब इसी प्रकार चलिए कॉस यक्स के बारे में जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं cos x. Cos x cos x के ग्राफ को पहले हम बनाएंगे। तो उसके लिए पहले हम दो एक्सिस खींच देते हैं, यक्स और वाई। यहाँ पे जीरो, यहाँ पे पाई बाई टू, यहाँ पे पाई, यहाँ पे थ्री पाई बाई टू, यहाँ पे टू पाई, और इधर माइनस में हो जाएगा माइनस पाई बाई टू, ये हो गया minus pi, minus three pi by two और माइनस टू पाई। इस प्रकार कॉस एक्स के लिए ये एक्स एक्सिस, ये एक्स डैश और ये बाई एक्सिस, ये बाई डैश। ये आपका हुआ एक और ये माइनस एक। तो कॉस एक्स के ग्राफ को बनाने के लिए हमें कॉस जीरो, कॉस नब्बे और कॉस पाई कुछ तीन मान चाहिए हमें। तो पहले कॉस जीरो बराबर क्या होता है? कॉस जीरो बराबर होता है एक, यहाँ लिख भी देते हैं कॉस जीरो डिग्री बराबर एक, कॉस पाई बाई टू बराबर जीरो, कॉस अर्थात कॉस जीरो बराबर एक यहाँ बिंदु प्राप्त होगा, कॉस पाई बाई टू यहाँ बिंदु प्राप्त होगा और cos minus pi by two zero प्राप्त होता है। तो इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार का बनेगा। फिर ये ऐसा, और फिर कुछ ऐसा। इधर का ग्राफ ऐसा और कुछ ऐसा। अर्थात पाई के जगह पर वन, माइनस पाई में माइनस वन और टू पाई में वन वैल्यू और टू पाई में माइनस टू पाई में वन वैल्यू होगी। इस प्रकार कॉस एक्स का ग्राफ बनता है। अब इसमें जो ये अंतराल है, जो इस बिंदु पर y का मान है, वही मान इस बिंदु पर मिलेगा और वही मान इस बिंदु पर मिलेगा। अर्थात y बराबर एक के लिए x का minus pi by two, zero और टू पाई, ये तीन मान सिर्फ और सिर्फ एक मान देगा और वो मान है एक। इसी प्रकार कटान बिंदु की बात करा जाए तो minus two pi by two, minus three pi by two, pi by two, ये pi by two, three pi by two, इन सभी बिंदुओं पर कॉस सिर्फ मान देगा जीरो। तो ये एकाकी आच्छादक फलन नहीं है। तो इसके, इसको एकाकी आच्छादक फलन बनाने के लिए इसके हम कुछ अंतराल को लेंगे। अगर हम अंतराल की बात करें, यहाँ से यहाँ तक के अंतराल की बात करें, अर्थात जीरो से पाई अंतराल की बात करते हैं, तो जब जीरो से पाई अंतराल की बात करते हैं तो इस अंतराल में यह एकाकी आच्छादक होता है। इस अंतराल की बात करें, पाई से टू पाई अंतराल की अगर बात करते हैं तो इस अंतराल में भी कॉस फलन एकाकी आच्छादक होता है। इस अंतराल की बात करें, माइनस पाई से जीरो तक के अंतराल की बात करें तो इस अंतराल में भी कॉस एकाकी आच्छादक फलन होगा। अर्थात इन सभी अंतरालों में ये कॉस एकाकी आच्छादक होगा, लेकिन हम इसके एक अंतराल को लेते हैं, जीरो से पाई वाले अंतराल को लेते हैं, इस अंतराल को अलग बना देते हैं। इस अंतराल में ही कॉस एक्स के इनवर्स की बात हम करेंगे, अर्थात जीरो से पाई अंतराल में हम कॉस एक्स के प्रतिलोम के बारे में पढ़ेंगे। जैसे sine एक्स के ये अंतराल में ये एकाकी आच्छादक था, उसी प्रकार ये माइनस पाई से जीरो, जीरो से पाई बंद कोष्टक में, पाई से टू पाई, इन सभी अंतरालों में एक ही आच्छादक होगा, लेकिन इसमें हम इस अंतराल को मुख्य शाखा मानेंगे। इस अंतराल में मुख्य शाखा इसको मानेंगे और इसी अंतराल में हम इसके इनवर्स को बनाएंगे। तो चलिए कॉस इनवर्स एक्स के ग्राफ को बनाते हैं। ग्राफ को बनाते हैं तो पहले हमें दो एक्सेस खींचना पड़ेगा, एक बाई और एक यक्स। ये हुआ यक्स अक्ष और ये है बाई अक्ष, ये बाई डैश, ये यक्स डैश। अब उसी प्रकार इस कॉस यक्स के मिरर इमेज को यहाँ हम बनाएंगे। तो मिरर इमेज को बनाने के लिए इस फलन को पहले इस प्रकार रोटेट करेंगे, अर्थात इस फलन को ऐसे रोटेट करेंगे और फिर उसको पलट देंगे, अर्थात इस प्रकार का कुछ है। जैसे स्केल है, स्केल को हम इस प्रकार करेंगे। स्केल को हम अगर मानते हैं ये ग्राफ, इस ग्राफ को हम स्केल मानते हैं, तो इस स्केल को पहले हम इस प्रकार करेंगे और फिर ऐसे पलट देंगे। इस प्रकार से जो ग्राफ बनेगा वो होगा कॉस इनवर्स एक्स का ग्राफ होगा। फिर से समझा देते हैं, इस प्रकार कॉस इनवर्स कॉस एक्स का ग्राफ दिया है। तो इनवर्स के ग्राफ को बनाने के लिए पहले हम इसको इस प्रकार रोटेट करेंगे, यहाँ से है इस प्रकार रोटेट करेंगे, फिर से देख लीजिए इस प्रकार रोटेट करेंगे और फिर इसको हम पलट देंगे। इस प्रकार कॉस इनवर्स एक्स का ग्राफ हमें प्राप्त हो जाएगा। तो पहले हम इस वलय को देखते हैं, इसको जब हम इस प्रकार से ऐसे रोटेट करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार का बन जाएगा, ये कुछ इस प्रकार का बनेगा, इस प्रकार का बन जाएगा। और जब हम इसको फिर से फिर से स्केल में देखिए आप, इसको फिर से ऐसे करेंगे तो ये इस साइड बन जाएगा ऐसा। तो इस वलय, ये वलय इस रूप में परिवर्तित हो गया, अर्थात इस प्रकार में परिवर्तित हो गया। ठीक इसी प्रकार ये वाला वलय इस रूप में परिवर्तित हो जाएगा, ये वाला वलय इस प्रकार से परिवर्तित हो जाएगा, ये वाला वलय ऐसे परिवर्तित हो जाएगा और ये वाला वलय माइनस है तो इधर माइनस की ओर परिवर्तित हो जाएगा। इस प्रकार कॉस इनवर्स एक्स का ग्राफ हम बना पाएंगे। फिर से समझिए, यदि स्केल को हम मानते हैं कॉस इनवर्स कॉस एक्स के ग्राफ को हम मानते हैं तो कॉस एक्स के ग्राफ को पहले हमें इस प्रकार बनाना पड़ेगा और फिर इसको ऐसे पलटा देना पड़ेगा। तो जो हमें ग्राफ मिलेगा वो कॉस एक्स का मिरर इमेज मिलेगा और वो mirror image cos inverse x होगा। जैसे ये कॉस एक्स था, कॉस एक्स का ग्राफ इस प्रकार के रूप में है, कॉस एक्स का ग्राफ इस प्रकार के रूप में है। जब इसको हम इस प्रकार बनाएंगे तो ये कॉस एक्स ऐसा बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा। लेकिन इसको मैं इस तरह पलटा देंगे कुछ ऐसा, तो ये ग्राफ बन जाएगा आपका। ये वाला इधर चला जाएगा, ये वाला वाला इधर, ये इधर है तो ये इधर, और ये ऐसे कुछ बन जाएगा। और यही हमारा है, यही हमारा है कॉस इनवर्स एक्स का, देख सकते हैं आप। ये इस प्रकार हम कॉस इनवर्स एक्स के ग्राफ को बना सकते हैं। जहां इसको डिफाइन कर देते हैं, ये जीरो और ये वन वैल्यू हो जाएगी और यहाँ माइनस वन, ये आपका पाई बाई टू, ये पाई, ये mine three pi by two, ये माइनस पाई बाई टू, ये पाई माइनस में पाई, ये वाली value three pi by two, ये माइनस टू पाई। इस प्रकार हमारा कॉस इनवर्स एक्स का ग्राफ बन जाता है। पहले हमें इस कॉस इनवर्स एक्स के कॉस एक्स के ग्राफ को, इस वाले ग्राफ को इसको ऐसे करना है और इसको पलटा देना है। जो ग्राफ बनेगा वो हमारा कॉस इनवर्स एक्स का ग्राफ होगा। तो अब हम अब हम इसके इनवर्स को बनाने के लिए domain range की बात करते हैं। इसके इनवर्स को बनाने के लिए domain range की बात करते हैं। ये आपका है कॉस एक्स और ये है कॉस इनवर्स एक्स। इसका domain प्रांत क्या होगा कॉस एक्स का, ये प्रिंसिपल ब्रांच माना जाएगा जो है हमारा जीरो से पाई। इसका परिसर क्या माना जाएगा, परिसर माना जाएगा माइनस एक और एक के बीच का परिसर माना जाएगा। इसी प्रकार कॉस इनवर्स एक्स की ग्रा domain और प्रांत और परिसर की बात करते हैं तो इसका प्रांत उल्टा हो जाएगा माइनस एक से एक और परिसर हो जाएगा जीरो से पाई, जिसमें जीरो पाई दोनों शामिल रहेंगे। ये बंद अंतराल में सब लिखा गया है। ये अंतराल जो है बंद अंतराल में है और बंद अंतराल का मीन्स होता है ये भी शामिल रहेगा, ये भी शामिल रहेगा और इसके बीच की संख्या भी शामिल रहेगी। ये खुले अंतराल में नहीं है, खुला अंतराल इस रूप का होता है, इस रूप का खुला अंतराल होता है। लेकिन ये जो domain और range लिखी गई है, प्रांत परिसर लिखा गया है, वो बंद अंतराल में लिखा गया है। अब चलिए चलते हैं टेन एक्स के graph. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं टेन एक्स का graph. टेन एक्स के graph को बनाने के लिए पहले हम दो एक्सिस खींचते हैं। एक है यक्स एक्सिस, यक्स अक्ष, और ये है वाई अक्ष। इसको मान लेते हैं एक, दो, तीन, चार, इधर मान लेते हैं माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, सो ऑन, ऐसे बढ़ता जाएगा। ये है बाई, बाई डैश, इसको यक्स और इसको हम मान लेते हैं यक्स डैश। इस पर आपका हुआ, इसको पाई बाई टू मीन्स नब्बे, इसको पाई मान लेते हैं, इसको मान लेते हैं थ्री पाई बाई टू, इसको टू पाई मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं फाइव पाई बाई टू। इधर साइड ऋणात्मक में minus pi by two, minus pi, minus three pi by two, minus two pi और ऐसे ही minus pi by minus five pi by two. अब हमें टेन एक्स के graph को बनाने के लिए हमें एक दो मान पता होना चाहिए टेन के। तो हम जानते हैं टेन एक्स, टेन एक्स में जीरो अगर रखते हैं जीरो डिग्री तो इसका मान जीरो प्राप्त होता है। क्यों? क्योंकि ये sine जीरो बटे कॉस जीरो, sine जीरो बराबर जीरो, ये बराबर वन इक्वल टू जीरो। कुल मिला के हमें जीरो मान प्राप्त होता है। ऐसे ही बात किया जाए टेन पाई बाई टू, इसका मान अपरिभाषित प्राप्त होता है। ऐसे ही मान प्राप्त किया जाए माइनस पाई बाई टू, तो ये माइनस शुरू में आ जाएगा, कुल कुछ इस तरह है। जब इसका मान अपरिभाषित होता है तो माइनस लगा है तब भी इसका मान क्या होगा, अपरिभाषित। तो कुल मिला के कहने का मतलब टेन जीरो का मान जीरो, टेन नब्बे का मान इनफाइनाइट और माइनस में, तो इसको हम यदि लिख दें माइनस इनफाइनाइट तो ठीक लगेगा। टेन नब्बे का मान इनफाइनाइट और माइनस है तो माइनस इनफाइनाइट। अब हम इस अपने ग्राफ को देखते हैं और टेन जीरो ये है, अर्थात जब जीरो डिग्री लिए तो जीरो मान प्राप्त हुआ, अर्थात बिंदु यहाँ मान प्राप्त होगा। और थोड़ा एक बाउंडेड लिमिट बना देते हैं पेंसिल से तो ठीक रहेगा। ये है माइनस पाई बाई टू का और ये है पाई बाई टू का। अब ये टेन पाई बाई टू का मान इनफाइनाइट होता है, अर्थात यहाँ का मान इनफाइनाइट होगा, तो इसका ग्राफ यहाँ बहुत आगे से होगा और उसका निश्चित ना होगा, तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, इसका मान ऐसा बनेगा। क्यों? इधर ग्राफ बनता जाएगा लेकिन इस लाइन को टच नहीं करेगा। ये लाइन किसकी है? ये लाइन है पाई बाई टू की, पाई बाई टू की लाइन है, इसको ये टच नहीं करेगा, इसको ये टच नहीं करेगा क्योंकि इस वैल्यू पर बाई का कोई भी मान बिलोंग नहीं करता है। पाई बाई टू पर बाई का कोई भी मान बिलोंग नहीं करता है, इसलिए यह इस पर टच नहीं करेगा। और ठीक इसी प्रकार इधर भी इनफाइनाइट जाएगा लेकिन माइनस इनफाइनाइट की ओर जाएगा और यह इस लाइन को टच नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू पर टेन का मान नहीं आता, इनफाइनाइट आता है। और इनफाइनाइट आता है तो इसका मतलब टेन पाई बाई टू और माइनस पाई बाई टू रखने पर बाई का कोई भी मान हमें प्राप्त नहीं होता है, जिसके कारण ये इसको टच नहीं करेगा और कुछ इसका इस प्रकार से ग्राफ बनेगा। अब और इसके और ग्राफ बनाने के लिए इसमें और बाउंड्री लिमिट हम खींच देते हैं और फिर आगे बनाते हैं।
कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। हमें तीन मान बस पते रहने चाहिए। तीन मान से हमने एक ब, एक बना लिया। अब इसी प्रकार का सब बनता जाएगा। ये आया टेन एक सौ अस्सी बराबर जीरो होता है, इसलिए ये यहाँ जाएगा और कुछ इस प्रकार जाएगा, पर ध्यान रहे लाइन को टच ना करे। इसको बनाने के लिए कुछ इस प्रकार का बनाएंगे बस। अब ऐसे ही ग्राफ बनाते जाएंगे, लेकिन ध्यान रहे ये थोड़ा गलत हो गया, यहाँ पे है, चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पे बिंदु मान लेते हैं और ये कुछ इस प्रकार का बनेगा। इसको बनाने के लिए ये कुछ इस प्रकार का बनेगा। इस प्रकार टेन एक्स के ग्राफ को हम बनाते हैं और समझ पाए हैं। हमें लगता है आप टेन एक्स के ग्राफ को बना लेंगे। टेन एक्स के ग्राफ को बनाने के लिए ये तीन वैल्यूज़ चाहिए और इन तीन वैल्यूज़ को के माध्यम से हम टेन एक्स के ग्राफ को खींच सकते हैं, बना सकते हैं। अब वही पिछली कंडीशन, इसके प्रत्येक domain पर देखा जाए, ये इस पर बाई का सिर्फ एक मान है, क्या? जीरो। इस वैल्यू पर बाई का एक मान जीरो, इस वैल्यू पर बाई का एक मान जीरो के लिए minus pi by two, minus pi, zero, pi, two pi, ये सभी मान सिर्फ एक मान देगा, वो क्या है? जीरो। ऐसे ही इस बिंदु पर देखेंगे तो ये बिंदु, ये बिंदु, ये बिंदु, यहाँ ऐसे ही बहुत सारे मान के लिए बाई का एक मान मिलेगा, तो ये एकाएकी आच्छादक नहीं होगा। और जब ये एकाएकी आच्छादक नहीं होगा तो इसके मुख्य शाखा का उपयोग करेंगे। तो इसके मुख्य शाखा को हम थोड़ा डॉटेड लाइन, थोड़ा गाढ़ी लाइन कर देते हैं। ये इसकी मुख्य शाखा को मानते हैं। आप इस ये भी मान सकते हैं, ये भी मान सकते हैं, ये भी मान सकते हैं, ये भी, लेकिन हमारे NCERT बुक में इसको मुख्य शाखा माना गया है और इसी के माध्यम से हम इन्वर्स निकालेंगे, यही हमारे लिए सत्य होगा, क्योंकि इन्वर्स में अद्वितीय मान प्राप्त होता है। इन्वर्स के लिए हमें अद्वितीय मान चाहिए और जबकि हम सभी domain सभी domain का इस्तेमाल करेंगे तो हमें एक अद्वितीय मान प्राप्त नहीं होगा, बहुत मान प्राप्त होगा। जैसे एक हम उदाहरण के माध्यम से जैसे इसको हम समझते हैं।
समझिएगा बात को। टेन माइनस टू पाई का मान जीरो होता है। टेन ग्राफ में आप देख भी सकते हैं माइनस पाई का मान जीरो होता है, टेन पाई का मान जीरो होता है। लेकिन अगर उल्टा हम सोचें कि कोई पूछे जीरो टेन में किसका मान होता है, तो हम क्या बताएंगे? कोई कहेगा पाई का, कोई कहा माइनस पाई, कोई कहा माइनस टू पाई। तो ये एक वैल्यू नहीं होगी। इधर से तो चलिए ठीक है, इन सभी का मान जीरो होता है, लेकिन जब इसके इन्वर्स की बात करेंगे तो इसके अनेक मान मिलेंगे और हम किसी मान को गलत नहीं कर सकते, और गलत नहीं कर सकते तो इसके अनेक मान होंगे जिससे हमें बहुत कठिनाई हो सकती है। इसलिए इसके एक हम अंतराल को लेते हैं और जिसके लिए हम इन्वर्स की बात करते हैं। तो इसका अंतराल हुआ माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक अंतराल हुआ, और इस अंतराल पर हम बात करेंगे। इसी अंतराल के लिए हम टेन इनवर्स यक्स भी निकालेंगे। तो चलिए देखते हैं टेन इनवर्स यक्स का ग्राफ किस प्रकार बनता है। अब ये मान लेते हैं यक्स एक्सिस है, सॉरी वाई एक्सिस, ये है वाई डैश, ये है यक्स एक्सिस कुछ इस प्रकार का, कुछ इस प्रकार का है। अब वही नियम, यदि हम इस पटरी को ये ग्राफ माने तो पहले हमें इस प्रकार करना पड़ेगा और फिर इसको हमें पलट देना पड़ेगा। आप समझ गए होंगे, ये अगर पटरी ग्राफ है तो ग्राफ को पहले इस प्रकार बदलना है और फिर इसको क्या कर देना है, पलट देना है। तो पहले एक हम लिमिट की बात करते हैं। इस वाले माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बारे में हम मानते हैं। तो यदि ये ग्राफ ऐसे बना है कुछ ऐसा, तो हम इसको पहले रोटेट करेंगे इस तरफ, तो ये ग्राफ बन जाएगा आपका इस प्रकार। ऐसे रोटेट करेंगे, इस ग्राफ को ऐसे करेंगे तो ये वाला जो पोर्शन है वो ऐसे, ये पोर्शन ऊपर रहेगा कुछ इस प्रकार का, और ये वाला पोर्शन नीचे हो जाएगा कुछ इस प्रकार का।
इस प्रकार का कुछ पोर्शन हो जाएगा। एक बार मैंने ऐसे था तो इसको मैंने ऐसे कर दिया, अब इसको ऐसे पलट देना है कुछ इस प्रकार का, ऐसा। इसको पलटेंगे तो ये वाला इधर आ जाएगा, ये वाला इधर आ जाएगा, कुछ ऐसा। सॉरी, ये हटाइए, इसको देखिए, ये ऐसा कुछ इस प्रकार का ग्राफ बन जाएगा। बस थोड़ा सा गलत है, ये ऐसा ग्राफ बनेगा, लेकिन ये इसका जो कर्व है अंदर की ओर हुआ, ये ऐसा और फिर ऐसा, कुछ ऐसा। ये थोड़ा कर्व गलत हो गया क्योंकि ये जब होगा तो ऐसा होगा, और जब इसको पलटेंगे पलटेंगे तो ये ऊपर की ओर नहीं बल्कि अंदर की ओर, क्योंकि ये अंदर की ओर है। देख सब पा रहे होंगे ये अंदर की ओर है कर्व में से, तो ये कर्व ऐसा होगा ना कि ऐसा। ऐसा कर देंगे तो गलत हो जाएगा, ये अंदर की ओर ऐसा होगा। ये आप समझ पाए होंगे। तो हम इसके लिए ग्राफ खींचना शुरू करते हैं। तो पहले हम जब इसको ऐसे रोटेट करेंगे तो हमारा ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, ऐसा। और जब इसको हम करेंगे तो ये हमारा ग्राफ प्राप्त होगा। तो इस यही ग्राफ हम यहाँ बनाएंगे। तो इसके लिए पहले हम यहाँ लिख देते हैं पाई बाई टू और यहाँ लिख देते हैं माइनस का पाई बाई टू। यहाँ गिनती लिख देते हैं एक दो तीन चार सो ऑन, ऐसा चलता जाएगा। माइनस एक माइनस दो माइनस तीन। अब इसके फिर से वही लिमिट खींच दें ताकि हमारा मान गलत ना हो और ग्राफ खींचने में कुछ समस्याएं ना जाए। तो हमने ये ग्राफ खींच दिया है, ग्राफ लाइन खींच दिया है। अब इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार का बनेगा। तो इस लाइन पर टच नहीं करना है और इसको यहाँ लाना है और फिर इसका कर्व अंदर की ओर रहेगा और कुछ इस प्रकार का। ध्यान रहे लाइन पर थोड़ा टच हो गया है, लेकिन लाइन को टच नहीं करना है। क्यों नहीं करना है आपको पता है, क्योंकि उस माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के लिए मान नहीं देता टैन। यहाँ आप समझ ही चुके होंगे, तो इसलिए ऐसा इसका ग्राफ बन जाता है। अब इसके कुछ और ग्राफ हम बना लेते हैं। ये आपका हुआ पाई माइनस में, फिर ये थ्री पाई बाई टू, ये आपका माइनस टू पाई, इधर खींच देते हैं pi three pi by two. एक graph और बना लेते हैं। यहाँ हम पेंसिल की सहायता से, पेंसिल की सहायता से उसको हम खींच लेते हैं। ये रही पेंसिल और मैंने ऐसा खींच दिया, इसको इधर भी खींच देंगे क्योंकि टेन ये pi number pi minus pi minus pi zero two pi इसको बीच में करना है और जो विषम पाई बाई टू का है उसमें दायरा खींचना है, क्योंकि इन बीच वाले स्थानों में जीरो मान होता है। इस बात का ध्यान आपको रहना चाहिए। इसका कुछ graph इस प्रकार बनेगा, अंदर की ओर झुका हुआ और ये ऊपर की ओर। अब जिस प्रकार से एक graph बनता है ठीक उसी प्रकार और सारा graph हम बनाते चले जाएंगे। आप देख सकते हैं NCERT बुक में इन सभी graph को अच्छे प्रकार से दिया गया है। अब इसकी जो है ये इसको हम थोड़ा गाढ़ा कर देते हैं, क्यों? क्योंकि ये हम मुख्य शाखा मान के चलते हैं, मुख्य शाखा इसको हम मान के चलते हैं। इसके लिए आ, किसके लिए? इनवर्स के लिए। इसको हम थोड़ा गाढ़ा कर दिए हैं। अब टेन एक्स के graph को बना चुके हैं। अब इसके domain और range की बात कर लेते हैं, अर्थात प्रांत परिसर की बात करते हैं। तो ये किसका graph है? टेन इनवर्स एक्स बराबर बाई का। तो चलिए टेन एक्स, ये domain range किसके लिए लिख रहे हैं? जिसके लिए हम उसको इनवर्स बना रहे हैं, अर्थात प्रतिलोम निकाल रहे हैं। ये domain प्रांत आपका ये होगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। क्यों? क्योंकि पाई बाई टू और pi by minus pi by two और पाई बाई टू को शामिल नहीं करना है। मैं ये खुले अंतराल में लिखे हैं। खुले अंतराल में क्यों लिखे हैं? क्योंकि आप देख सकते हैं पाई बाई टू और माइनस पाई बाई टू में मान अपरिभाषित हो जाता है, जिसके लिए हमें इस को खुले अंतराल में लिखना पड़ेगा, ना कि बंद अंतराल में। बंद अंतराल आपका इस प्रकार का होता है। इस अंतराल का मीन्स इन दोनों के बीच का लेना है, इन दोनों को मिलाना नहीं है, इन दोनों को शामिल नहीं करना है, बल्कि इन दोनों के बीच के मान को लेना है। range परिसर, परिसर इसकी रियल नंबर, क्योंकि यह अन, अनंत तक जाएगा और अनंत मान को बटोरेगा, इसलिए इसकी रियल नंबर, रियल नंबर वास्तविक संख्या कुछ भी इसका मान प्राप्त हो सकता है। टेन इनवर्स एक्स का domain जो होगा यही उल्टा इसका आर हो जाएगा, और इसका जो range होगा इसको लिख देते हैं प्रांत, और ये है परिसर।
ये आपका परिसर हो जाएगा खुले अंतराल में। ध्यान रखिएगा खुले अंतराल में माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक। इस प्रकार हमारा टेन एक्स का ग्राफ कंप्लीट होता है। चलिए बढ़ते हैं आगे की ओर कॉट एक्स के ग्राफ में। तो चलिए सीखते हैं कॉट एक्स के ग्राफ को। ये है हमारा यक्स अक्ष और ये है हमारा बाई अक्ष। हम इस अक्ष में लिख देते हैं ये जीरो, ये है pi by two, pi, three pi by two, two pi, five pi by two, इधर लिख देते हैं minus pi by two, pi minus में minus three pi by two, minus two pi, ऐसा इधर बढ़ता जाएगा। अब हम देखते हैं कॉट जीरो का मान क्या होता है। कॉट जीरो का मान, कॉट जीरो के मान के लिए मीन्स कॉस जीरो बटे साइन जीरो, कॉस जीरो का मान एक और साइन जीरो का मान जीरो अर्थात इनफाइनाइट। इसी प्रकार यदि हम देखते हैं कॉस पाई बाई टू का, तो कॉस पाई बाई टू बटे sine pi by two means zero बटे एक इक्वल टू जीरो। फिर हम देखते हैं कॉट पाई का मान, तो कॉट पाई के मान के लिए भी यह कॉस पाई बटे साइन पाई आ जाएगा आपका मान एक बटे जीरो बराबर इनफाइनाइट। कॉस पाई का मान माइनस वन होता है अर्थात माइनस इनफाइनाइट होगा। हमें तीन वैल्यूज़ पता चल चुके हैं। पहला वैल्यूज़ कॉट जीरो का infinite, cot cot pi by two का जीरो और कॉट पाई का माइनस इनफाइनाइट। तो हम इनफाइनाइट और माइनस इनफाइनाइट के के लिए हम एक लिमिट बना देते हैं कॉस जीरो अर्थात ये इसमें पहले से ही लिमिट बनी हुई है, और पाई के लिए हम बना देते हैं ऐसा लिमिट। जिस प्रकार आप टेन एक्स के ग्राफ को पढ़े हैं ठीक उसी प्रकार कॉट एक्स का ग्राफ भी बनता है। हम इसमें कॉट जीरो का मान इनफाइनाइट अर्थात जीरो लेने पर इधर इनफाइनाइट की ओर जाता है कुछ, तब इसका कुछ ऐसा ग्राफ बनेगा।
ये और पाई लेने पर भी इनफाइनाइट की ओर जाएगा, इसलिए कुछ ऐसा ग्राफ बनेगा, लेकिन ये इस लाइन को टच नहीं करेगा। अब इसी प्रकार हम और ग्राफ को खींचते हैं। आप देखेंगे तो ठीक इन दोनों के लिए हम टेन में लाइन खींचते थे, लेकिन इसमें pi minus pi pi, two pi, minus two pi, इन सब के लिए, इन सब के दायरे में यह ग्राफ बनता है। तो अब इसी के जैसे इधर भी हम ग्राफ बना लेंगे कुछ इस प्रकार का, लेकिन ध्यान रहे लाइन को टच नहीं करना है। कुछ इस प्रकार का बन जाएगा। अब कॉट के सभी मानों के लिए, सभी domain के लिए कॉट एकैकी आच्छादक फलन नहीं है, इसलिए इसके प्रिंसिपल ब्रांच का उपयोग करेंगे और इसके प्रिंसिपल ब्रांच को हम जीरो से पाई मानेंगे, क्योंकि माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू यदि माने, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू यदि माने, यदि हम माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू की लिमिट लेते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह सभी मानों के लिए एकाएकी आच्छादक है, लेकिन एक मान के लिए यह एकाएकी आच्छादक नहीं है। देखिए माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू को ये दोनों मान के लिए यह जीरो मान देता है। देखिए आप, तो जब यहाँ से यहाँ ये लिमिट लेंगे तो इसमें ये वाला माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के लिए यह मान जीरो होगा, इसलिए सिर्फ एक मान के लिए इन कंडीशन के लिए एक ही आच्छादक ना होगा, इसीलिए हम इसके जीरो और पाई अंतराल को मानते हैं मुख्य अंतराल। तो हम इसके मुख्य अंतराल को थोड़ा गाढ़ा कर देते हैं। आपके NCERT बुक में मुख्य अंतराल जीरो से पाई को ही माना है कॉट के लिए। क्वेश्चन में यदि विशेष परिस्थिति देती है, विशेष अंतराल देता है, तो उसके अनुसार हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, लेकिन यदि कुछ नहीं दिया है तो इन्हीं मुख्य मान को हम मानेंगे। तो कॉट एक्स का मुख्य मान जीरो से पाई होता है, ये आपको याद होना चाहिए। अब चलिए बनाते हैं कॉट इनवर्स एक्स के ग्राफ को।
कॉट इनवर्स एक्स के ग्राफ को। तो इसके लिए पहले हमें दो अक्ष बनाना पड़ेगा, एक यक्स एक बाई। ये है बाई का और ये है यक्स का, यक्स डैश, ये यक्स और ये बाई, ये है बाई डैश, ये है बाई डैश। इसके मान को लिख देते हैं। ये रहा आपका, इसमें ये मान नहीं रखे थे, इसको एक दो तीन इस प्रकार का ये बढ़ता जाएगा, माइनस वन माइनस दो, इस प्रकार आप बना लेंगे। इधर लिख दे, इधर one two three minus one minus two minus three, इधर आपका हो जाएगा pi by two pi three pi by two two pi, minus pi by two minus pi minus three pi by two. यदि दोस्तों माने ये ग्राफ ये पटरी है तो पहले इसको इस प्रकार रोटेट करना है और फिर इसको पलट देना है, कुछ इस प्रकार से। हम आपको पेज में समझा देते हैं। यदि हम इसको, ये ग्राफ था, ग्राफ को इस प्रकार रोटेट करेंगे तो ये ऐसे रोटेट हो जाएगा और कुछ इस प्रकार का ग्राफ बनेगा आपके सामने, कुछ ऐसा। हम्म, कुछ ऐसा जो इस पे टच नहीं रहेगा। और जब इसको पलटा देंगे तो ये कुछ इस प्रकार का ग्राफ बन जाएगा। यहाँ से ये शुरुआत होगा ऊपर की ओर, क्योंकि ये ऊपर की ओर है, और ये नीचे की ओर ऐसा कुछ हो जाएगा। थोड़ा ग्राफ इसमें ख़राब बना है, बाकी कुछ इस प्रकार का। यहाँ से ये शुरुआत होगा, ये आपका गया पाई बाई टू पर, और फिर ये फिर ये कुछ ऐसा चला जाएगा, यहाँ पे आपका रहेगा पाई। तो चलिए इसको बनाते हैं। तो पहले हम इसकी लिमिट डिसाइड कर देते हैं, इसके लिए लाइन थोड़ा खींच देते हैं जीरो और इसमें टू पाई पर। इसी प्रकार माइनस पाई पर हम लाइन खींच चुके हैं। अब इसके ग्राफ को बनाएंगे तो ये कुछ इस प्रकार का ग्राफ बनेगा।
अब एक ग्राफ के लिए ये बन चुका है। अब इसी प्रकार सभी ग्राफ को हम बना देंगे, लेकिन ध्यान रहे इस लाइन को टच नहीं करेगा। इसका भी कुछ इस प्रकार होगा, लेकिन यहाँ पे हम कुछ लिख दिए हैं। चलिए ऐसे बना देते हैं, ये और ये। इसका ग्राफ इस प्रकार बनेगा और आगे जाएगा तो इस प्रकार रहेगा, जहाँ पे ये रहेगा टू पाई। इस प्रकार इसके कॉट इनवर्स के ग्राफ को बन सकता है, जहाँ पे ये जीरो से ये जीरो था और ये पाई बाई टू और ये पाई, तो ये जीरो से पाई वाला ये जो होगा इसको मुख्य शाखा मानेंगे, इसी के लिए हम इनवर्स निकाल रहे हैं। तो इसके domain range की बात हम कर लेते हैं। तो इसका domain कॉट यक्स का domain, domain हो जाएगा आपका जीरो से पाई, लेकिन जीरो और पाई शामिल नहीं रहे। और इसके range की बात अगर करें तो range होगा इसका आर। इसी प्रकार कॉट इनवर्स यक्स का domain मीन्स प्रांत होगा आर, और जो range होगी इसकी ये होगी जीरो से पाई। जीरो से पाई के बीच में ये खुले अंतराल में परिभाषित है। ये आप समझ चुके होंगे। इस प्रकार कॉट यक्स और कॉट इनवर्स यक्स का ग्राफ बनता है। ये इसकी domain range जिसके लिए हम इसके इनवर्स की बात करेंगे। तो चलिए चलते हैं अगले ग्राफ की ओर, सेक यक्स के ग्राफ की ओर चलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सेक यक्स का graph. Sec x, sec x के ग्राफ को करने के लिए पहले दो अक्ष खींचते हैं, ये यक्स अक्ष और ये है बाई अक्ष। इसके मान को लिख देते हैं, ये वन, ये टू और सो ऑन ऐसे बढ़ता जाएगा। नीचे की ओर लिख देते हैं माइनस वन माइनस टू।
ये जीरो, ये है pi by two, pi, three pi by two, four pi by two pi, five pi by two, और इधर होता है minus pi by two, minus pi, minus three pi by two, minus two pi और minus five pi by two. इस प्रकार ये बढ़ता जाएगा। ये एक्स अक्ष, ये एक्स डैश, ये बाई और ये बाई डैश। इस प्रकार हम इसके मानों को लिख चुके हैं। अब इसके ग्राफ को खींचते हैं। तो सबसे पहले जानना पड़ेगा हमें सेक जीरो डिग्री का मान क्या होता है। सेक जीरो डिग्री मीन्स एक बटे कॉस जीरो मीन्स एक बटे एक इक्वल टू एक। सेक जीरो का मान एक होता है। वही बात किया जाए सेक पाई बाई टू की, तो sec pi by two means एक बटे cos pi by two. Cos pi by two का मान होता है जीरो, तो एक बटे जीरो मीन्स इनफाइनाइट। अगर बात करा जाए sec minus pi by two की, तो इसका मान होता है एक बटे cos minus pi by two, जिसका मान होता है जीरो, तो वन अपॉन जीरो अर्थात इनफाइनाइट। क्योंकि आप जानते हैं cos minus theta is equal to cos theta. इस, इस नियम से यह इनफाइनाइट पॉजिटिव होगा। तो यहाँ पे हमें तीन मान मिल चुके हैं। पहला है सेक जीरो का मान एक, सेक पाई बाई टू का मान इनफाइनाइट और sec minus pi by two का भी मान होता है इनफाइनाइट। तीन मान हमें मिल चुके हैं। अब इसके ग्राफ की ओर बढ़ते हैं। तो हम इसके पाई बाई टू और माइनस पाई बाई टू का मान इनफाइनाइट है, इसलिए इन दोनों पर हम लाइनें खींच देते हैं। ये है लाइन आगे की ओर भी खींच देते हैं। इस प्रकार लाइन खींच जाती है। अब सेक जीरो का मान वन होता है, तो सेक जीरो वन यहाँ बिंदु हमें प्राप्त होगा।
और सेक पाई बाई टू का मान इनफाइनाइट होता है, अर्थात ये कुछ इनफाइनाइट की ओर बढ़ेगा। माइनस पाई बाई टू इधर इनफाइनाइट की ओर बढ़ेगा, अर्थात इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, कुछ इस प्रकार इसका ग्राफ बनेगा। ये जो सबसे न्यूनतम वैल्यू है वो एक पर होगी, सबसे न्यूनतम वैल्यू एक पर होगी और बाकी ये इनफाइनाइट की ओर बढ़ता जाएगा, लेकिन इन दोनों लाइन को टच नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि इस लाइन पर यह इनफाइनाइट वैल्यू देता है, अर्थात बाई का कोई निश्चित मान नहीं प्राप्त होता है। इसी प्रकार इसकी बात करें तो इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार बनेगा, ये माइनस वन, क्योंकि सेक पाई का मान माइनस वन होता है, इसलिए ये मान यहाँ प्राप्त होगा और इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार से बनेगा। अब आप समझ ही चुके हैं, ये वन और इसका ग्राफ ऐसे बनेगा। इसकी बात करें तो ये माइनस वन यहाँ आएगा और ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। इसकी बात करें वन और ग्राफ आपका इस प्रकार बनेगा। अब वही बात, ये अपने सभी domain पर एकाकी आच्छादक फलन नहीं होगा, इसलिए इसके एक हम अंतराल को मानेंगे, लेंगे जिस पर ये एकाकी आच्छादक हो। यदि हम इसके pi by two minus pi by two और पाई बाई टू अंतराल की बात करते हैं तो ये जो यहाँ वैल्यू मिलेगा वही यहाँ वैल्यू मिलेगा, जो यहाँ मिलेगा वही यहाँ मिलेगा। तो इस अंतराल की बात नहीं करेंगे, बल्कि बात करेंगे जीरो से पाई अंतराल की। जीरो से पाई अंतराल में मान हमारा हर एक मान अलग-अलग है, हर एक मान अलग अलग है, अर्थात कहने का मतलब हर एक प्रत्येक बाई यक्स के मान के लिए बाई का अलग-अलग मान है, प्रत्येक यक्स के मान के लिए बाई का अलग-अलग मान है, जिसके लिए यह एकाकी भी हो जाएगा और आच्छादक भी हो जाएगा। तो इसके जो मुख्य शाखा होगा, इसका जो मुख्य शाखा होगा वो जीरो से पाई होगा। ये एक मुख्य शाखा, लेकिन इसमें पाई बाई टू शामिल नहीं होगा। क्यों शामिल नहीं होगा? क्योंकि इस पाई बाई टू के लिए बाई का कोई भी मान नहीं है, इसलिए यह परिभाषित है। तो यहाँ अगर लिखना चाहें सेक यक्स का domain, सेक यक्स का domain जीरो से पाई हो जाएगा जिसमें जीरो और पाई शामिल रहेगा, लेकिन पाई बाई टू शामिल नहीं रहेगा, माइनस पाई बाई टू। क्यों? क्योंकि माइनस पाई बाई टू पर सेक अपरिभाषित मान देता है, इसलिए ये शामिल नहीं होगा, लेकिन जीरो से पाई तक रहेगा, इसको छोड़कर, पाई बाई टू को छोड़कर। और यही range की बात करते हैं तो range में आप देख सकते हैं इधर ए, एक से बड़ी संख्या, एक से बड़ी संख्या को लिया गया है और माइनस एक से छोटी संख्या को लिया गया है, लेकिन माइनस एक और एक के बीच के जितने भी संख्या हैं उसको छोड़ा गया है। अर्थात रियल नंबर में, वास्तविक संख्या में हम माइनस एक और एक के बीच की संख्या को घटा देंगे। इस प्रकार इसका range प्राप्त हो जाएगा। अब हमें सेक इनवर्स एक्स के ग्राफ को पढ़ना है, सेक इनवर्स एक्स के ग्राफ को। उसके लिए हम पहले बाई अक्ष खींचते हैं और फिर यक्स अक्ष को खींचते हैं। ये यक्स अक्ष, ये यक्स डैश, ये बाई और ये बाई डैश। यहाँ पे जीरो, ये वन, ये है टू, थ्री, इस प्रकार से बढ़ता जाएगा। ये माइनस वन, ये है माइनस दो, ये माइनस तीन। यहाँ पे ले लेते हैं pi by two, pi, three pi by two, इधर माइनस में minus pi by two, minus pi, minus three pi by two ले लेते हैं मान को। अब इसमें हम लिमिट लगा देते हैं। यहाँ लिमिट लगी थी माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू में लाइन खींची गई थी, यहाँ भी हम लाइन खींच देते हैं, देख सकते हैं आप। इस प्रकार हम लाइन खींच देंगे। अब जिस प्रकार हम सभी ग्राफ को बनाए हैं उसी प्रकार इस ग्राफ के मिरर इमेज को हम बनाएंगे। तो यदि हम इस स्केल को इस ये ग्राफ समझें तो इस ग्राफ को पहले हमें इस प्रकार रोटेट करना पड़ेगा और फिर इस, इस ग्राफ को इस प्रकार पलटा देना पड़ेगा, तो जिससे हमें मिरर इमेज प्राप्त हो जाए। तो जो हमें ग्राफ मिलेगा वो इस सेक एक्स का मिरर इमेज होगा।
तो इसको हम समझते हैं कुछ इस प्रकार। पहले इस ग्राफ को, पहले ये ग्राफ इस प्रकार था। जब ये ग्राफ ऐसा हुआ तो इस इस वलय के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो ये वलय कुछ इस प्रकार हो गया और जब इसको मैंने पलटाया तो ये ग्राफ ऐसा हो गया। हम पहले इस वलय को ग्राफ में बनाते हैं तो ये कुछ ऐसा हुआ। अब आप बना सकते हैं ये ग्राफ, ये ग्राफ ऐसा बनेगा। ये माइनस वन, माइनस वन के स्थान पर, क्योंकि ये माइनस वन के था, पाई पर माइनस वन वैल्यू देता है, तो इसलिए पाई पर माइनस वन वैल्यू। मान में कोई परिवर्तन नहीं करना है, बस उसके मिरर इमेज को हमें बनाना होता है। ये वाला यहाँ पहुँच जाएगा कुछ इस प्रकार, और ये माइनस पाई पर माइनस वन वैल्यू प्राप्त करेगा, पाई पर माइनस वन वैल्यू प्राप्त करेगा, और इस प्रकार हमारा सेक एक्स का ग्राफ, सेक इनवर्स एक्स का ग्राफ और सेक एक्स का ग्राफ मिल जाता है। तो सेक इनवर्स एक्स के लिए domain और range की बात कर लेते हैं, जिसमें से इसका प्रिंसिपल ब्रांच है जीरो से पाई, अर्थात ये है आपका जीरो से जीरो, जीरो से पाई बाई टू, और ये है पाई से पाई बाई टू, लेकिन पाई बाई टू शामिल नहीं है, अर्थात इसका उल्टा, इसका domain R minus one minus one हो जाएगा खुले अंतराल में, अर्थात माइनस एक और एक के बीच की संख्या को हटा देना है, बाकी कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है। इसका मीन्स यही है। यहाँ आप देख भी सकते हैं ये माइनस वन और वन के बीच में कोई भी ग्राफ हमारा नहीं खींचा गया है, बल्कि माइनस वन के इधर और एक के इधर हमारा ग्राफ बना हुआ है। इसलिए वास्तविक संख्या में माइनस एक और एक के बीच की संख्या को हटाना है, इसलिए इसे खुले अंतराल में हम लिखे हैं। ये हमारा खुला अंतराल है। और इसके range की बात करें तो यही उल्टा हो जाता है, अर्थात ये जीरो से पाई, लेकिन पाई बाई टू के स्थान, पाई बाई टू अपरिभाषित मान देता है, पाई बाई टू पर कोई निश्चित मान प्राप्त नहीं होता है, इसलिए इसमें पाई बाई टू हम हटा देते हैं। इस प्रकार आप सेक एक्स के ग्राफ और सेक इनवर्स एक्स के ग्राफ को पढ़ सकते हैं। तो चलिए चलते हैं कॉसेक एक्स के ग्राफ की ओर।
तो चलिए शुरू करते हैं कॉसेक एक्स के ग्राफ को और सीखते हैं कॉसेक एक्स। कॉसेक एक्स के ग्राफ को बनाने के लिए पहले उसी प्रकार दो अक्ष खींचेंगे, एक यक्स अक्ष और एक बाई अक्ष। ये बन रहा है हमारा यक्स अक्ष और ये है हमारा बाई अक्ष। Y, y dash, x, x dash. इस प्रकार दो अक्ष खींचे जा चुके हैं। अब इसके मानों को लिखते हैं। ये है हमारा माइनस एक, ये है माइनस दो, इस प्रकार इधर बढ़ता जाएगा और इधर वन टू, इस प्रकार ऊपर की ओर बढ़ता जाएगा। यहाँ पे जीरो, यहाँ पे पाई बाई टू, यहाँ पे पाई, यहाँ पे थ्री पाई बाई टू, यहाँ पे टू पाई, फिर फाइव पाई बाई टू। और इधर की बात करते हैं तो minus pi by two, minus pi, minus three pi by two, minus two pi और minus five pi by two. इस प्रकार इस ग्राफ को, ग्राफ के नंबरों को हमने लिख दिया है। अब कॉसेक एक्स के ग्राफ को बनाने के लिए कुछ मान मुझे पता होना चाहिए, तो इसके लिए हमें तीन मान पता होना चाहिए और वो मान है कॉसेक जीरो। कॉसेक जीरो का मान क्या होता है? कॉसेक जीरो का मान एक बटे sine जीरो, अर्थात एक बटे zero means infinite. Cosec zero का मान इनफाइनाइट होता है। यदि बात करते हैं कॉसेक पाई बाई टू की बात, तो means sine pi by two. अब sine पाई बाई टू का मान एक होता है, अर्थात एक बटे एक बराबर एक, means cosec pi by two का मान एक होता है। वही बात करते हैं कॉसेक पाई की, तो कॉसेक पाई का मान होता है एक बटे sine पाई। sine पाई का मान होता है माइनस वन, अर्थात एक बटे माइनस वन, एक बटे जीरो, माइनस वन नहीं होता बल्कि जीरो मान होता है, अर्थात ये इनफाइनाइट की ओर जाता है। अब यदि इसी पर बात कर लिया जाए cosec minus pi by two की, मीन्स एक बटे sine minus pi by two, अर्थात माइनस इनफाइनाइट की ओर जा रहा है। तो हम इस वैल्यू को ना लेकर बल्कि जीरो पाई बाई टू और पाई के बात करते हैं, तो ये प्लस इनफाइनाइट और ये प्लस इनफाइनाइट, अर्थात जीरो और पाई वो बिंदु है जहाँ पे हमें लाइन खींचना पड़ेगा। तो पहले हम लाइन खींच देते हैं। जीरो ये है हमारा पाई, ये टू पाई, इस प्रकार हम लाइन खींच सकते हैं इसका। ये है टू पाई, लाइन खींच चुका है। अब हम इसके ग्राफ को समझेंगे। तो यहाँ देखा था कॉसेक जीरो का मान इनफाइनाइट होता है, अर्थात कुछ इस प्रकार से ये वैल्यू जाएगी, लेकिन इस लाइन को टच नहीं करेगा और ये वैल्यू नीचे वन तक आएगा क्योंकि पाई बाई टू का मान एक होता है यहाँ, और फिर ये ऊपर चढ़ती जाएगी लेकिन इस लाइन को टच नहीं करेगी। ऐसे ही यहाँ माइनस वन होगा, थ्री पाई बाई टू पर मान माइनस वन देगा और इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार से बनेगा, लेकिन लाइन को टच नहीं करेगा। इसका मान यहाँ से जाएगा और ये वन पर रुक जाएगा और वन के बाद ये अपना वैल्यू इस प्रकार से आगे बढ़ाएगा। इसकी बात करें तो ये मान कुछ ऐसा प्राप्त होगा, यहाँ पे माइनस पाई बाई टू पर माइनस वन वैल्यू देगा और इस लाइन को टच नहीं करे, करेगा और ग्राफ कुछ इस प्रकार से बनेगा। इसकी बात करें तो यहाँ वन प्राप्त होगा, three pi by two minus का minus three pi by two पर यह वैल्यू देगा वन और कुछ इसका इस प्रकार ग्राफ बनेगा। इसके लिए माइनस वन यहाँ इस बिंदु पर और कुछ इस प्रकार का ग्राफ बनेगा। हम कॉस एक्स के ग्राफ को इस प्रकार बना सकते हैं। अब इसके मुख्य शाखा को मानेंगे तो मुख्य शाखा pi by minus pi by two से पाई बाई टू होगा, क्योंकि यदि हम जीरो से पाई लेते हैं तो यहाँ दो मान प्राप्त होगा, अर्थात यक्स के दो मान के लिए बाई का एक मान होगा। इसलिए हम pi by two minus pi by two से जो हमारा यहाँ से ये है और पाई बाई टू यहाँ से ये हो, लेंगे, इसका domain हो जाएगा, लेकिन जीरो शामिल नहीं होगा। देख सकते हैं इसका domain range की बात करते हैं तो कॉसेक यक्स का domain और ये है range. domain इसका होगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, लेकिन माइनस जीरो। ऐसे ही इसका range होगा रियल नंबर, लेकिन फिर वही सेक की कंडीशन जैसी थी वैसी कॉसेक की कंडीशन है। इसमें माइनस वन के इधर वाली सारी वैल्यू शामिल है, एक के ऊपर वाली सभी वैल्यू शामिल है, लेकिन माइनस एक और एक के बीच की वैल्यू शामिल नहीं है। अर्थात वास्तविक संख्या में हमें माइनस एक और एक को हटाना पड़ेगा, इसलिए इसमें माइनस कर दिए। ध्यान रहे ये खुले अंतराल में लिखा गया है, ना कि बंद अंतराल में। खुले अंतराल का मीन्स माइनस वन और वन शामिल नहीं रहेंगे, इसके बीच की संख्या शामिल रहेगी। इसके range में माइनस वन वन शामिल रहेगा, लेकिन इसके बीच की संख्या शामिल नहीं रहेगी। ये range मीन्स परिसर, ये range, और ये domain मीन्स प्रांत। अब चलिए देख लेते हैं कॉसेक इनवर्स एक्स के graph के बारे में। कॉसेक इनवर्स एक्स, इसके लिए पहले हम दो अक्षर खींचते हैं। ये हमारा रहा बाई और ये रहा यक्स, ये यक्स अक्ष, x dash, y, y dash. अब इसके मानों को भर भरेंगे और graph खींचेंगे। तो यदि हम मानते हैं ये graph स्केल है तो फिर उसी तरह हम इसको पहले ऐसे रोटेट करेंगे और फिर इसको पलटा देंगे। जो graph बनेगा वो कॉसेक इनवर्स एक्स का graph बनेगा और उसी graph को हम क्या कहेंगे, मिरर इमेज। अर्थात इस graph का मिरर इमेज बनाने के लिए पहले हमें इस प्रकार graph को करना पड़ेगा, अर्थात इस प्रकार रोटेट करना पड़ेगा और फिर इसको पलटा देंगे। ध्यान रहे इसको ऊपर की ओर ले जाएंगे ऐसा, इसको ऐसा ले जाएंगे और ना कि ऐसा graph बनाएंगे। अगर इसको इस प्रकार पलटाते हैं तो हमारा graph गलत बनेगा। ध्यान रहे इस स्केल को अगर हम ये graph मान रहे हैं तो इस graph को पहले इस प्रकार रोटेट करना पड़ेगा और फिर इस graph को ऐसे पलटा देना पड़ेगा, तो जिससे graph जो बनेगा हमारा वो होगा कॉसेक इनवर्स एक्स का graph. तो चलिए हम कॉसेक इनवर्स एक्स के graph को बनाते हैं। तो कॉसेक एक्स इनवर्स एक्स के graph को बनाएंगे तो ये ऐसे रोटेट होगा, फिर जब पलटेगा तो कुछ इस प्रकार मान देगा। यहाँ पे जीरो और ये पाई, ये पाई है, तो ये कुछ इस प्रकार से होगा। पहले हम इसकी इस पर लाइन खींच देते हैं कुछ ऐसा, तो इसका graph बनेगा। यहाँ पे वन होगा यदि, तो इसका graph बनेगा कुछ ऐसा।
यदि मान लें यहाँ पे वन और यहाँ पे हमारा है पाई बाई टू, तो इसका ग्राफ यहाँ से टर्न हो जाएगा, कुछ इस प्रकार आएगा और यहाँ आकर ऊपर की ओर फिर इनफाइनाइट की ओर बढ़ता जाएगा, लेकिन लाइन को टच नहीं करेगा। इसी प्रकार सभी ग्राफ को हम बनाते हैं। ये है माइनस पाई बाई टू, ये है पाई, ये है थ्री पाई बाई टू, ये है टू पाई, माइनस में सब है। इधर एक ले मान ले लेते हैं, इधर थ्री पाई बाई टू, ये है टू पाई, इधर टू थ्री, इस प्रकार बढ़ता जाएगा और इधर माइनस वन माइनस टू इस प्रकार बढ़ता जाएगा। अब दूसरे ग्राफ को बनाएंगे, उससे पहले हम लाइन खींच लेते हैं। ये एक लाइन माइनस पाई पर और एक माइनस टू पाई पर और एक टू पाई पर, ये लाइन खींच लेते हैं और ग्राफ को बना बताते हैं। इसका ग्राफ माइनस वन ती, तीन पाई बाई टू पर माइनस वन वैल्यू देगा, तो इसका वैल्यू कुछ यहाँ पे आएगा, ये यहाँ पे आएगा और यहीं पे ग्राफ हमारा टर्न हो जाएगा कुछ इस प्रकार से। ऐसे ही ये वाला, ये इधर है, ये इधर, अब इसका मुंह इधर होगा, कुछ ऐसा, कुछ ऐसा लिख दिए हैं तो अच्छे से नहीं बन रहा है, लेकिन कुछ इसी प्रकार बनेगा ग्राफ इसका। अब इधर वन वैल्यू यहाँ होगा और इसका ग्राफ कुछ ऐसा, पर ध्यान रहे लाइन को टच नहीं करना है। इस प्रकार कॉसेक इनवर्स एक्स का ग्राफ बन जाता है, जहां इसका range जो होगा माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू तक होगा, अर्थात यहाँ से इसको थोड़ा हम गाढ़ा कर देते हैं, ये यहाँ से ये होगा इसका जो है मुख्य शाखा। अब मुख्य शाखा के मान को ही मुख्य मान कहते हैं, वो आप क्वेश्चन में देखेंगे। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मुख्य मान पूछेगा, तो इसके लिख लेते हैं कॉसेक इनवर्स एक्स का domain जो होगा वो होगा R minus minus one one खुले अंतराल में, और इसका जो range होगा वो हो जाएगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू और जीरो माइनस, क्योंकि जीरो पर यह मान अपरिभाषित दे देता है। इस प्रकार हमारा ग्राफ छबो त्रिकोणमिति के ख़त्म होते हैं।